हेलो फ्रेंड्स, तो अगर आप अपना weight loss करना चाहते हैं लेकिन आप दूध वाली चाय छोड़ना भी नहीं चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आप दूध वाली चाय पीते हुए अपना weight loss कर सकते हैं बहुत ही आराम से। तो इस वीडियो में आप देखेंगे कि दूध वाली चाय आपको कैसे बनानी है जिससे आपको weight loss में फ़ायदा होगा और इससे आपका वेट भी नहीं बढ़ेगा। तो आइए हम देख लेते हैं कि इसे हमें कैसे बनानी है। उसके लिए सबसे पहले हम लेंगे डेढ़ कप पानी और पानी को हम अच्छी तरह से बॉईल करेंगे। और जब पानी हमारा बॉईल होने लग जाएगा तब हम उसमें डालेंगे अदरक और अदरक को हमें कद्दूकस करके ही डालना है। और उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे दो टुकड़े दालचीनी के। तो फ्रेंड्स, अदरक और दालचीनी जो है वो हमें weight loss में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है। तो इसके लिए हमें अदरक और दालचीनी को पहले अच्छी तरह से उबाल लेना है। दालचीनी के फ़ायदे तो आप सबको पता ही होंगे, ये हमें weight loss में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है, ये बहुत ही हेल्पफुल होती है। तो इसके लिए हम चाय में दालचीनी डालेंगे और जब अदरक और दालचीनी अच्छी तरह से बॉईल हो जाएगी तो आप देखेंगे कि उसका कलर जो है वो पानी में आ जाएगा इस तरह से। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे चाय की पत्ती। तो चाय की पत्ती हमें अदरक और दालचीनी को अच्छे से उबाल लेने के बाद ही डालना है। और चाय की पत्ती डालने के बाद अब इसे भी हम उबाल लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे दूध। तो दूध के लिए आप लो फैट दूध ही यूज़ करें, फुल फैट दूध या फुल क्रीम दूध का यूज़ आप इस चाय में ना करें, क्योंकि फुल फैट दूध या फुल क्रीम दूध से हमारा वेट बढ़ता है, इसलिए हमें लो फैट दूध यूज़ करना है। और उसके बाद अब हम इसे उबालेंगे और इसमें हम चीनी या शक्कर नहीं डालेंगे। हमें चीनी और शक्कर बिल्कुल भी इसमें नहीं डालनी है, क्योंकि हम weight loss के लिए ये चाय बना रहे हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे गुड़। गुड़ जो है ये इससे हमें वेट हमारा बढ़ता नहीं है, तो इसके लिए आप इसमें गुड़ डाल सकते हैं। इसमें हम गुड़ बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, हमें सिर्फ एक चम्मच डालना है और फिर गुड़ डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से उबाल लेंगे। तो ये चाय आप दिन में सिर्फ दो बार ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आप चाय ना लें। और चाय लेते समय आप उसके साथ कुछ हेल्दी स्नैक्स ले सकते हैं। खाली पेट आप चाय बिल्कुल भी ना पिएं। हेल्दी स्नैक्स लें, तला भुना या वेट गेन करने वाला कोई भी स्नैक्स आप ना लें। और इस तरह से ये चाय हमारी बनकर तैयार है। तो आप इसको पीते हुए आप अपना weight loss कर सकते हैं। इस तरह से चाय बनाएंगे तो आप चाय का मज़ा भी ले पाएंगे और अपना वज़न भी कम कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, weight loss की और भी रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं। और इस चाय का मज़ा लेते हुए आप मेरे वीडियो को Subscribe कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर करिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thank you.